हाय एवरीवन, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आ, ये वीडियो काफ़ी खास होने वाली है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों लखनऊ यूनिवर्सिटी के एक कंप्लीट एक यूनिट को हम समझेंगे। आ, इस यूनिट के बाद, इस वीडियो के बाद दोस्तों आपके 16 नंबर कम से कम लखनऊ यूनिवर्सिटी में आपके कंफर्म हो जाएंगे। BEd first year first semester first subject philosophical and sociological perspective of education, शिक्षा का दार्शनिक और सामाजिक परिप्रेक्ष्य, फर्स्ट सब्जेक्ट जो है आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर में, उसकी हम बात कर रहे हैं। 16 नंबर पक्का करने की वजह भी है, मैं इस वीडियो को बनाने से पहले दोस्तों आपके पिछले 5 सालों के क्वेश्चंस को जो UNIT-1 से पूछे गए हैं वो सब हम देख के उसके आंसर्स कैसे लिखने हैं, आपकी सीरीज में क्या है, उन सब एनालिसिस करने के बाद ही ये वीडियो को बनाई जा रही है। मैं आशा करता हूँ कि आपके लिए बहुत ही सहायक होगा। तो देखिए हम बात करेंगे इस वीडियो में क्या है और कैसे मैं कह रहा हूँ कि इस वीडियो के बाद से आपके अच्छे खासे मतलब एक यूनिट कोई टेंशन नहीं रहेगा। क्यों भाई, इस वीडियो में हम ऐसा क्या करने वाले हैं? इस वीडियो में हम दोस्तों देखने वाले हैं क्या, तो सबसे जैसे पहले मैंने आपको बताया कि पिछले 5 सालों में जो सवाल आपसे पूछे गए हैं ना, वो उनके हल, उनके आंसर्स को टॉपिक वाइज मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। साथ ही साथ UNIT-1 के सभी टॉपिक जो आप सिलेबस देखेंगे तो उसके UNIT-1 में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। तो आइए सीधे चल लेते हैं, बड़ी-बड़ी बातें नहीं, <laughs> बड़े-बड़े बातें वड़ा पाव खाते वाली बात नहीं है, हम यहाँ पे आ जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको इस यूनिट में क्या पढ़ने को मिलेगा, मेरे इस वीडियो में आपको क्या जानने को मिलेगा। शिक्षा, अंग्रेजी में जिसे हम एजुकेशन कहते हैं, इसके हम अर्थ को जानेंगे। अर्थ भी 3 तरीके से जानेंगे। पहला होगा हमारा शाब्दिक अर्थ, दूसरा होगा संकुचित अर्थ, तीसरा होगा दोस्तों व्यापक अर्थ। ठीक है, इन 3 अर्थों को जानेंगे। अब यहाँ पे आप पूछ सकते हो कि सवाल कैसे पूछेगा। सवाल कैसे भी पूछ सकता है कि शिक्षा के आप शाब्दिक अर्थ की व्याख्या करिए, शिक्षा के आप व्यापक अर्थ की व्याख्या करिए, शिक्षा के संकुचित अर्थ के बारे में आप क्या समझते हैं, ऐसे भी पूछ देगा। या फिर सिंपली आपसे ये भी कह सकता है कि शिक्षा के अर्थों की व्याख्या करिए। इसके साथ एडिशनल में एक सवाल जरूर जोड़ेगा दोस्तों, वो क्या हो सकता है, हम इसमें देखेंगे शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा की अवधारणा, शिक्षा के उद्देश्य, मानव जीवन में शिक्षा के महत्व। अब यहाँ से मैं यही टॉपिक पे एक आपको कंफर्मेशन दे दूं कि इन्हीं में से 2 या 3 टॉपिक को ऐड करके एक सवाल बना दिया जाएगा और आपसे वो बड़े अंकों में 16 या 14 नंबर में पूछ लिया जाएगा। कैसे सवाल आपसे पूछ लेगा कि शिक्षा के अर्थ, परिभाषा और उसके उद्देश्यों का वर्णन करिए, या अपने शब्दों में शिक्षा मानव के लिए कितना आवश्यक है इसकी व्याख्या करिए। साथ ही साथ पूछ लेगा कि शिक्षा के संकुचित अर्थ से आप क्या समझते हैं, शिक्षा की अवधारणा की, तो कुछ भी इसमें 2-3 मिला के आपसे पूछ लेगा। लेकिन इन टॉपिक को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा अपने आसान से भाषा में, इससे आपको यहाँ पे पॉइंट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे एजुकेशन को समझ में आ गया कि हम यहाँ पे, अ, द मीनिंग ऑफ एजुकेशन देखेंगे 3 सेंस में। पहला the literal meaning of education, uh, meaning of education in the narrow sense, meaning of education in the broader sense, definition of education, concept of education, objectives of education and मानव जीवन में शिक्षा का महत्व, the importance of education in human life. So हम इन सारी चीज़ों को देखेंगे। हाँ, इंग्लिश मीडियम से मैं एक बात कह दूँ कि इसको आप आसान से शब्दों में यहाँ पे बताया गया होगा तो आप इसको समझ लेंगे ना, तो आसान से शब्दों में आप इंग्लिश में लिख लेंगे। बाकी इंग्लिश में मैं नोट्स भी आपको दे दूंगा आप जब आप कहेंगे तो। और क्या इस वीडियो में होने वाला है दोस्तों, और भी कुछ है आपके लिए, जैकपॉट है ये वीडियो, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ इस वीडियो आपको कंफर्म आपको कुछ बड़े अंक आपको दे के जाएगी। क्या है भाई, वन मोर टाइम क्या करेगी भाई, <laughs> दे के जाएगी। मुझे एक बड़े business coach Vivek Bandra, sorry Vivek Bindra की याद आ गई है। Come on one more time, one more time. क्या है भाई, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा शिक्षा के अभिकरण, इंग्लिश में इसको कहते हैं agencies of education. Agencies of education mostly आपके इस यूनिट में तीन फेमस और मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट है, एजेंसीज है, जिसको हम कहते हैं फॉर्मल एजेंसीज, इनफॉर्मल एजेंसीज और नॉन फॉर्मल एजेंसीज। हिंदी में इसको कहते हैं दोस्तों औपचारिक अभिकरण, अनौपचारिक अभिकरण और निरौपचारिक अभिकरण। तो इसको भी इस वीडियो में एक्सप्लेन किया जाएगा। आप सोच रहे हो वाह ये तो जैकपॉट, जी हाँ जैकपॉट ही आपके लिए, लॉटरी लगने वाली है आपके लिए। बस आप क्या करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अभी मत करिए, जब पसंद आएगी तब लाइक कर दीजिएगा। हाँ मेरी मेहनत को सराह जरूर दीजिएगा कि हाँ कितना मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। पहले बात कर लेते हैं और क्या क्या होने वाला है इस वीडियो में। शिक्षा के अन्य विषयों के साथ संबंध, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। शिक्षा के अन्य विषयों के साथ संबंध कभी-कभी पूछ लेता है कि शिक्षा का दर्शन के साथ क्या संबंध है, शिक्षा का इतिहास के साथ क्या संबंध है, शिक्षा का समाजशास्त्र के साथ क्या संबंध है। इस तरीके के सवाल आपसे पूछ लेगा तो हम उसको भी यहाँ पे देखेंगे बिना किसी डाउट के, ठीक है। बढ़िया से बैठिएगा। आप सोच रहे होंगे कि सर आप पढ़ाना शुरू करिए, पढ़ाना नहीं, अभी कुछ और आपके लिए है, बहुत ही खास है दोस्तों। ये ना केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बट आपको जानकारी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप एक टीचर बनेंगे, खासतौर पे इंटरव्यू में अगर आप किसी कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि आप जैसे मान लीजिए मैं आपसे कह दूँ कि शिक्षा एक कला है कि एक विज्ञान है, और अगर आप सीरीज़ देख रहे हो या प्रीवियस क्वेश्चन देख रहे हो तो आपको लगेगा कि हाँ यार यहीं से तो सवाल पूछे जाते हैं, बिल्कुल यहीं से पूछे जाते हैं दोस्तों। शिक्षा क्या है भाई, विज्ञान है कि कला है, इसकी विवेचना करिए या फिर अपने तर्क रखिए, इस तरीके से सवाल पूछ लेगा। सवाल ये भी पूछता है कि शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है या शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। ये वास्तव में ये सारी शिक्षा की प्रकृति हैं, तो अलग-अलग शिक्षा शास्त्रियों ने, जैसे एडम्स ने कहा था कि द्विमुखी है, जॉन डीवी ने कहा था त्रिमुखी है, तो क्या तर्क दिया था, क्यों ऐसा कहा गया था, वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस वीडियो में हम देखेंगे शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, इसको भी एक्सप्लेन किया जाएगा। शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, उसको भी एक्सप्लेन किया जाएगा। और शिक्षा एक कला है या विज्ञान है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको भी डिस्कस किया जाएगा। आइए अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं लास्ट पॉइंट बता दूं कि इस वीडियो में और क्या देखा जाएगा। बाबू इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि बालक के शिक्षा में परिवार का क्या योगदान है, ये भी आपसे सवाल पूछा जाता है और ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो समझ में आ गई बात। अब, अब तक अगर आप इस वीडियो को देख ली हैं तो एक चीज़ तो निश्चित हो गया होगा कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर सच में आप सीरीज पढ़ते हैं, बुक पढ़ते हैं और यूनिट को थोड़ा सा रेफरेंस करते हैं ना, तो आपको समझ में आ जाएगी कि यही वो पॉइंट है जो हर साल पूछे जाते हैं और यही वो पॉइंट है जो आपके फर्स्ट यूनिट में दिया है और यही वो क्वेश्चन है जहाँ से आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। चलिए।
बिना किसी देरी के दोस्तों आपको शुरू करते हैं आपके इस वीडियो को और हम आते हैं अपने पहले पॉइंट पे, वो है दोस्तों शिक्षा का अर्थ क्या होता है। इसको आप थोड़ी देर के लिए साइड में रखते ही जाइए, आप समझने की कोशिश करिएगा कि शिक्षा का अर्थ आपसे एग्जाम में पूछेगा तो आपको लिखना कैसे है। किताबी भाषा को यहाँ पे कम मेंशन किया गया है, आप अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करिएगा। तो सबसे पहला पॉइंट आता है दोस्तों कि शिक्षा का अर्थ क्या है। तो जब भी शिक्षा की अर्थ की बात की जाएगी इसको तीन तरीके से व्याख्या किया जाएगा। पहला दोस्तों शिक्षा का शाब्दिक अर्थ, लिटरल मीनिंग ऑफ एजुकेशन। शिक्षा क्यों शिक्षा है भाई, शिक्षा को हमने शिक्षा ही क्यों कहा, शिक्षा को हमने एजुकेशन ही क्यों कहा, कुछ और क्यों नहीं कहा। तो देखिए शब्द की उत्पत्ति से बात करें कि कैसे शिक्षा शब्द बना, तो आप इसको लिखिएगा शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में कि शिक्षा जो शब्द है दोस्तों वो संस्कृत के शिच धातु से बना है। शिक्षा जो शब्द है वो ओरिजिन कहाँ से भाई, संस्कृत से है। किस धातु से भाई, धातु का मतलब जैसे इंग्लिश में वर्ड होता है ना, तो संस्कृत में धातु होते हैं। शिक्ष धातु से बनी है। शिक्ष का अर्थ होता है सीखना तथा प्रेरक के रूप में इसको हम सिखाना भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, हमें सिखाना भी कहते हैं। अतः शिक्षा का एक्चुअल मीनिंग क्या हो, जो लिटरल मीनिंग, जो शब्द शिक्षा है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों सीखना और सिखाना। बात समझ में आ गई। शिक्षा शब्द की अगर बात करें कि शिक्षा शब्द का अर्थ क्या हो गया, तो इसका मतलब होता है सीखना या सिखाना, राइट। बहुत अच्छी बात। दूसरा शब्द दोस्तों अंग्रेजी में हम इसको एजुकेशन कहते हैं। एजुकेशन क्यों कहते हैं भाई? देखिए अंग्रेजी का जो एजुकेशन शब्द है भाई वो लैटिन भाषा के कई शब्दों से माना जाता है, जिसमें पहला शब्द है एडुकेटम। माना जाता है कि जो अंग्रेजी का एजुकेशन है ना वो लैटिन के एडुकेटम से बना है। एडुकेटम क्यों? एडुकेटम में देखेंगे आप दो शब्द है, एडुकेटम शब्द में दो भाषा है, दो शब्द है, ई और ड्यूको। ई अर्थात अं-, अंदर से और ड्यूको का मतलब होता है अग्रसर करना या आगे की ओर ले जाना या बाहर निकालना। समझ में आ गया? ये लैटिन डिक्शनरी की बात की जा रही है। एजुकेशन शब्द जो दोस्तों माना जाता है कि लैटिन भाषा के एडुकेटम से बना है और एडुकेटम शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, ए प्लस डी को। ए का मतलब होता है अंदर से, डी को लैटिन शब्द में कहा जाता है कि अंदर से बाहर निकालना, आगे बढ़ाना, अग्रसित करना। तो इस तरीके से आप देखेंगे दोस्तों एडुकेटम का मतलब क्या हो गया, एजुकेशन का मतलब बालक की आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना या बाहर की ओर ले जाना। समझ में आ गई बात। अब यहाँ पे आपने एजुकेशन के दो अर्थ देखें, शिक्षा का मतलब सीखना और सिखाना, एजुकेशन का मतलब बालक की आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना या फिर अग्रसित करना या आगे बढ़ाना। ये कैसे मिला? क्योंकि एजुकेशन है दोस्तों वो माना जाता है कि लैटिन के एडुकेटम सबसे बना है। समझ में आ गई बात। ए प्लस डी को, ए का मतलब अंदर से, डी का मतलब बाहर निकाला। समझ में आ गया बात। ठीक वैसे ही अपने शब्दों में बना के लिखना है, वाक्यों को छोड़िए, आप खुद से बना के लिखिएगा कि माना जाता है कि अंग्रेजी का एजुकेशन शब्द लैटिन के एडुकेटम शब्द से बना है, जिसमें ए का अर्थ होता है बाहर, अंदर से, और ड्यूको का मतलब होता है बाहर निकालना, अग्रसित करना। अर्थात हम कह सकते हैं कि वर्ड एजुकेशन का मतलब होता है कि बालक की आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना, आगे की ओर ले जाना। ठीक है, चलिए एक और माना जाता है कि एजुकेशन जो शब्द है दोस्तों वो एडुकेयर से भी बना है, एडुकेयर से बना है। एडुकेयर शब्द का तात्पर्य उठाना, आगे बढ़ाना, प्रगति करना या बाहर निकालना, सेम चीज़ होता है।
तो आपने यहाँ पे तीन शब्द देखे। शिक्षा का मतलब सीखना सिखाना, एडुकेयर का मतलब, एडुकेयर का मतलब दोस्तों यानी कि इसका भी यही मतलब होता है आगे बढ़ाना, बाहर निकालना। ठीक वैसे ही एडुकेटम का भी मतलब होता है दोस्तों कि अंदर से बाहर निकालना, यानी कि बालक की आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना। तो जब हम शब्द की बात करें तो शिक्षा शब्द का भी अर्थ समझ में आ गया, वर्ड की बात कर रहा हूँ मैं, एजुकेशन शब्द के भी अर्थ को समझ में आ गया, ठीक है। अब यहाँ तक आप समझ गए कि शिक्षा के वर्ड का अर्थ, राइट। अब कंप्लीट हम समझेंगे कि आप शिक्षा का मतलब समझते गए या वर्ड की बात नहीं की जाएगी, वर्ड की बात नहीं की जाएगी। अब हम बात करेंगे कंप्लीट शिक्षा की बात की जाएगी कि भाई शिक्षा से आप क्या समझते हैं, शिक्षा का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे और यहीं से शिक्षा का कॉन्सेप्ट भी शुरू हो जाएगा, सही। तो देखिए दो शब्दों में, पहली संकुचित अर्थ, narrow sense, the meaning of education in narrow sense. अब नैरो सेंस का मतलब क्या होता है? नैरो सेंस का मतलब एक एक मैं आपको वो बताता हूँ, जैसे कहावत कहा जाता है, कहते हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो बनोगे ख़राब, ऐसी बात कही जाती है। माना यह जाता है कि जब हम स्कूल जाते हैं या पढ़ने जाते हैं या किताबें लेके बैठते हैं, घर में भी अक्सर डांट सुनते हैं कि बैठ के पढ़, बैठ के पढ़, भाई क्या पढ़े, उसको मज़ा नहीं आ रहा है। तो ये जो है ना दोस्तों, ये जो है कि हम अगर ये सोचते हैं कि एक बच्चे का जो एजुकेशन है, जो एक बच्चे को शिक्षा मिलना है, वो केवल स्कूल से मिल सकता है, केवल विद्यालय से मिल सकता है, केवल टीचर ही उसे पढ़ा सकता है, केवल किताबों से ही पढ़ सकता है। जब हम इस अर्थ में शिक्षा को लेते हैं तो ये एक संकुचित अर्थ बन जाता है, ठीक है। देखिए शिक्षा के संकुचित अर्थ से तात्पर्य है कि शिक्षा एक निश्चित स्थान जैसे स्कूल, कॉलेज अथवा विश्वविद्यालय में प्रदान की जाती है, ठीक है। इसी प्रकार की शिक्षा निश्चित व्यक्तियों द्वारा ही व्यक्ति को, जैसे शिक्षा को टीचर ही दे सकता है, राइट। इसका रूप निश्चित पाठ्यक्रम एवं निश्चित समय होता है। इस संपूर्ण शैक्षिक कार्यवाही में शिक्षा प्रदान करने वाले शिक्षक का स्थान मुख्य तथा शिक्षा प्राप्त करने वाले स्थान का गौण होता है। जब हम ये सोचते हैं कि एक बच्चा स्कूल में ही पढ़ सकता है, मतलब एक निश्चित स्थान पर पढ़ सकता है, निश्चित समय में पढ़ सकता है, एक निश्चित व्यक्ति के द्वारा ही पढ़ सकता है, एक निश्चित पाठ्यक्रम के अनुरूप ही पढ़ सकता है, जब हम ये सोच रखते हैं ना, तो ये शिक्षा का संकुचित अर्थ दिखाता है, ये शिक्षा का नैरो सेंस में इसका अर्थ दिखाता है। समझ में आ गई बात? जब हम ये सोचते हैं। व्यापक शब्दों में शिक्षा का क्या अर्थ है भाई? व्यापक शब्दों में शिक्षा का अर्थ है कि शिक्षा समाज में सदैव चलने वाली प्रक्रिया है भैया। ऐसा है, शिक्षा बच्चा खेलते हुए भी सीख सकता है, क्योंकि पहले के जो लोग थे वो स्कूल कम जाते थे, ठीक है, उनकी जो औपचारिक शिक्षा होती थी वो कम होती थी, लेकिन फिर भी वो शिक्षित होते थे, अपने समाज से, अपने अनुभवों से, अपने आदर्शों से, अपने धर्म ग्रंथों से सीखते थे। बात समझ में आ गई बात? तो इसको हम व्यापक अर्थ में शिक्षा कहते हैं। जैसे व्यापक अर्थ का मतलब शिक्षा सदैव चलने वाली प्रक्रिया है, सउद्देश्य सामाजिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का विकास, उसके ज्ञान एवं कौशल में वृद्धि, व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है और इस प्रकार उसे सभ्य, संस्कृत, सुयोग्य नागरिक बनाया जाता है। शिक्षा का व्यापक अर्थ का मतलब जब हम अपने समाज से, परिवार से, खेलकूद से आ, सीखते हैं कि वो एक निश्चित स्थान से नहीं, उसके अलावा भी हम सीख सकते हैं, एक निश्चित टीचर से नहीं, उसके अलावा भी हम सीख सकते हैं।
और शिक्षा सदैव चलने वाली प्रक्रिया है, आप बुढ़ापे में भी सीख सकते हैं, आप बचपने में भी सीख सकते हैं। इस अर्थ को जब हम मानते हैं तो वो हम मानते हैं कि क्या है भाई, शिक्षा का एक व्यापक अर्थ होता है कि शिक्षा सदैव चलने वाली प्रक्रिया। समझ में आ गई बात। कई बार आपसे अंतर पूछ लेगा शिक्षा के संकुचित अर्थ और शिक्षा के व्यापक अर्थों के अंतर। तो सबसे पहले आप उसकी व्याख्या करेंगे कि संकुचित अर्थ का मतलब एक निश्चित समय, निश्चित स्थान, निश्चित व्यक्ति द्वारा दी जाने वाली शिक्षा, और व्यापक अर्थ का मतलब ये सदैव चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, व्यापक अर्थ को आप ऐसे भी बढ़ा सकते हैं कि यह इसकी ये लॉन्ग लाइम है, ये लॉन्ग टाइम है दोस्तों, इसकी शुरू होने की कोई अवधि नहीं होती और ख़त्म होने की भी कोई अवधि नहीं होती, कोई निश्चित समय नहीं होता, कोई निश्चित व्यक्ति नहीं होता, निश्चित स्थान नहीं होता, हर एक प्रकार से मतलब स्वतंत्र रूप से सीख सकते हैं। संकुचित में क्या है भाई, स्कूल में सीखना, निश्चित स्थान पर सीखना, टीचर से, तो ये हो गई संकुचित। समझ में आ गई बात, बस यही समझना है और यही आपको लिखना है। चलिए कुछ परिभाषा देखेंगे तो और डाउट क्लियर होगा और मज़ा आएगा। और इस परिभाषा को मैंने यहाँ पे इसलिए मेंशन किया है जो कि आसान हो, आपको आसानी से याद आ जाएगी, समझ आ जाएगी और आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। जिसमें हमने पहले यहाँ पे मेंशन किया है दोस्तों प्लूटो को। प्लूटो ने क्या माना था शिक्षा को? उन्होंने माना था कि शिक्षा से मेरा तात्पर्य उस प्रशिक्षण से है, ट्रेनिंग याद कर लीजिएगा। इन्होंने माना था भाई कि शिक्षा क्या है, प्रशिक्षण है, एक ट्रेनिंग है जो अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में अच्छी नैतिकता का विकास करे। अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में अच्छी नैतिकता का विकास करे, ये माना था शिक्षा। अब ये इसलिए आपको पढ़ाया जा रहा है कि जब आप बीएड करने के बाद टीचर बनेंगे तो याद रखिएगा प्लूटो की इनकी बातों को कि इनके अनुसार शिक्षा वो है भाई जो अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में अच्छी नैतिकता का विकास करे। बच्चा कितना भी नंबर पा रहा है लेकिन अगर उसके अंदर नैतिकता नहीं है तो फिर वो शिक्षित नहीं माना जाएगा। और ये सबसे बड़ी कमी है आज के समाज में। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे नंबर ज़्यादा लाएँ, भले वो घर में उनका कंट्रीब्यूशन कैसा है, मम्मी के साथ उनके बर्ताव कैसे हैं, पापा के साथ उनका बिहेवियर कैसा है, उस पर हम फोकस नहीं कर रहे हैं, हम केवल नंबर पे फोकस कर रहे हैं, which is not education actually. तो प्लूटो ने कहा था कि शिक्षा से क्या है भाई, शिक्षा से उनका तात्पर्य है कि एक ऐसा प्रशिक्षण जो बच्चों में अच्छी आदतों द्वारा, दोस्तों अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में अच्छी नैतिकता का विकास करे, राइट। तो यहाँ पे बात हो गई पहली परिभाषा की। दूसरी परिभाषा अरस्तु जी ने कहा था, शिक्षा व्यक्ति की शक्ति और विशेष रूप से मानसिक शक्तियों का विकास करती है जिससे वो परम सत्य, शिव और सुंदर के चिंतन का आनंद उठा सके। ठीक है, तो इन्होंने अरस्तु ने कुछ इस प्रकार से परिभाषा। अब मैं बहुत परिभाषा को एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी। समझने की कोशिश करिए कितना सटीक बात कहा है। शिक्षा का मतलब क्या है भाई? शिक्षा का मतलब आपकी शक्तियों का विकास करना। कौन सी शक्ति? विशेष तौर से आपकी मानसिक शक्ति। क्यों भाई? क्योंकि तभी तो आप इस संसार के परम सत्य, शिव और सुंदर को आनंद उठा सकते हैं भाई। तभी तो आप समझेंगे क्या सत्य है, क्या शिव है, क्या मतलब इस संसार की सुंदरता का आनंद उठा सकते हैं। समझ में आ गई बात? ऐसी मानसिक शक्ति का विकास कर देना बच्चों के साथ, तो ये है शिक्षा का अरस्तु के अनुसार।
पढ़िए आप लोग, मन लगा के पढ़िए। इनकी परिभाषाओं में देखिए कितनी ये है तो ये फिलॉसफी दोस्तों, इनकी परिभाषाएँ बहुत कुछ कह जाती हैं, ठीक है। ये इसलिए आपको पढ़ाया जा रहा है कि जब आप टीचर बने ना तो मेन, मेन फोकस यही होता है बच्चों कि टीचर बच्चों के नैतिकता का विकास करे, एक सुंदर देश दे, एक सुंदर समाज की स्थापना करे, ठीक है। क्यों? क्योंकि विद्यालय क्या है भाई, समाज का लघु रूप होता है। चलिए बातें होती रहेंगी। फर्स्ट तीसरा पॉइंट देख ले, तीसरा परिभाषा। अरविंद घोष कहते हैं कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मानव के पूर्ण रूप से शारीरिक, बौद्धिक एवं आध्यात्मिक बल की सर्वांगीण उन्नति हो, पूर्ण सारे शरीर का भी उन्नति हो, उसके अंदर बौद्धिक दिमाग की भी उन्नति हो, आध्यात्मिक मतलब मन भी पवित्र हो, ईश्वर को समझे, ये सारी चीज़ों की उन्नति ही क्या है भाई, शिक्षा है। किसने कहा था? अरविंद घोष जी ने कहा था। You get my point? Yes. चलिए मज़ा आएगा ऐसे ही पढ़ते हुए हमें आगे बढ़ना है। अब आते हैं हमारे महात्मा गांधी जी के बारे में देखते हैं। इन्होंने कहा था कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय है दोस्तों, ये मुझे याद है, मतलब याद तो सब है, ये मुझे मतलब रटा हुआ है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक के मनुष्य के सर्वांगीण विकास। बात वही है दोस्तों, सर्वांगीण विकास इन्होंने कहा था, मतलब शरीर, मस्तिष्क और आत्मा से है सर्वांगीण विकास हो। शिक्षा वो है जो बालक के सर्वांगीण विकास करे, ठीक है। तो ये इन्होंने कहा था। एक और परिभाषा हम देख लेंगे, वो है हमारे, अ, रविन्द्रनाथ ठाकुर जी, रविन्द्रनाथ टैगोर जिसको कहा जाता है। तो इन्होंने क्या कहा था, सर्वोच्च शिक्षा वह है जो हमें केवल सूचना ही नहीं देता, अपितु हमारे जीवन की संपूर्ण सृष्टि में तारतम्य, कोहेरेंस स्थापित करता है, एक संबंध स्थापित करता है, एक मतलब स्थापित करता है, एक रिलेशन स्थापित करता है। तो ये कहा था हमारे ठाकुर जी ने शिक्षा को परिभाषा देते हुए। समझ में आ गए दोस्तों। यहाँ पे चार पांच परिभाषा हैं जो आपको समझ में आए, जो आपको आसान लगे। बाकी वस्तु है तो सारा आसान ही, ठीक है, है तो सारा ही आसान ही, आप इसको याद कर सकते हैं। चलिए यहाँ तक बात हो गई परिभाषा की। ये इसके पूरे पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। आप पर्सनली, जैसे मैं आपको, ये मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है, आप मुझे यहाँ पे मैसेज करिएगा, फिर आप मुझे वहाँ पे WhatsApp नंबर दीजिएगा, मैं आपको इसका पूरा पीडीएफ दे दूंगा। इसके अलावा दोस्तों आ, मैं एक WhatsApp group बना लेता हूँ आपके विश्वविद्यालय का, बीएड का, दो चार लोग दस लोग जो भी होंगे उस ग्रुप में ज्वाइन करिएगा, मैं यहाँ पे पूरा आपको पीडीएफ दे दूंगा इसको, ठीक है। फिर वहाँ से आप बिल्कुल फ्री है भाई, कोई पेड वेड नहीं, बिल्कुल फ्री है, आप इसका पीडीएफ ले लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। फिलहाल हम आ जाते हैं, अगर आपसे सवाल ये पूछते कि मानव जीवन में शिक्षा का क्या महत्व है, तो आप डेफिनेटली लिख सकते हैं भाई, शिक्षा मनुष्य का विकास करती है, बौद्धिक, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक, बौद्धिक, मानव की शारीरिक विकास, समाज, सब तमाम प्रकार के विकासों को लिख सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको कुछ और पॉइंट यहाँ पे देना चाहूँगा, वो क्या है भाई, वो ये है कि शिक्षा सर्वश्रेष्ठ धन है, ठीक है। शिक्षा क्या है भाई, शिक्षा सर्वश्रेष्ठ धन है। धन क्यों है? क्योंकि भाई इसको कोई चुरा नहीं सकता, इसको कोई सबसे छुपा छीन नहीं सकता, इसका कोई बंटवारा नहीं होता। तो आप इन शब्दों में लिखिएगा शिक्षा क्या है भाई, एक सर्वश्रेष्ठ धन है। चलिए, विकास का एक मूल मंत्र है शिक्षा।
इसीलिए बच्चों को शिक्षित किया जाता है, क्योंकि देखिए शिक्षित जब होगा, वो जब शिक्षा प्राप्त करेगा तो ऑटोमेटिक उसका विकास होना ही है। तो एक मूल मंत्र है भाई शिक्षा। शिक्षा व्यक्तियों को ज्ञानवान बनाती है, समझ में आ गई बात, ज्ञानवान बनाती है और विपरीत हालातों में संतुलन बनाए रखना। देखेंगे आप जैसे जो बहुत धीर गंभीर और शिक्षित व्यक्ति है ना, उसकी लड़ाई कम होती है। क्यों? क्योंकि वो समझता है भाई विपरीत परिस्थितियों में अपने संयम को बरकरार रखता है। वहीं जो लोग नहीं होते वो जल्दी लड़ जाते हैं, समझ में आई बात, गुस्सा देना, गाली देना, लड़ाई करना। तो शिक्षा हमें क्या करती है भाई, विपरीत हालातों में संतुलन बनाए रखना भी सिखाती है। ये वो सारे पॉइंट मैं पॉइंट बता रहा हूँ। अब इस पर चाहे तो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे शिक्षा सर्वश्रेष्ठ धन का मतलब कोई चुरा चुरा सक, कोई जिसे ना कोई चुरा सकता है ना ही कोई छीन सकता है। यह एकमात्र ऐसा धन है जो बांटने पर कम नहीं होता, बांटने पर बढ़ता है। देखा आपने शब्दों का चयन, थोड़ी सी तारीफ कर देना यार, कमेंट में थोड़ी सी तारीफ कर देना, मुझे भी कर देना, चलो ठीक है, तारीफ कर देना, ठीक। तो वो मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, मैं पीडीएफ दे दूंगा, आप देख लेना। बाकी इसको क्या करना है आपको अपने शब्दों में लिखते हुए आगे बढ़ना है एग्जाम में अगर पूछे तो। शिक्षा एक विकास का मूल मंत्र का मतलब दोस्तों, शिक्षा लोगों के मस्तिष्क को उच्च स्तर पर विकसित करता है, ठीक है। अ, समाज के लोगों के बीच सभी भेदभाव को हटाने में मदद करता है। यह हमारी अच्छा अध्ययन करता बनने में मदद करती है, कौन सी शिक्षा, और जीवन के हर पहलू को समझने के सूझबूझ विकसित करती है एजुकेशन। तो क्या भाई विकास का एक मूल मंत्र है। इसी तरीके के कुछ पॉइंट आपको यहाँ पे हेल्प कर, पॉइंट को आप हेल्प करिएगा, मतलब समझिएगा, बाकी लिखिएगा अपने शब्दों में, समझ में आ गई बात, लिखिएगा अपने शब्दों में। चलिए, शिक्षा एक, एक व्यक्ति को ज्ञानवान भी बनाती है भाई। संसार के बारे में ज्ञान रहेगा, समाज के बारे में, धर्म के बारे में, इतिहास के बारे में, मनुष्य के बारे में, विज्ञान के, हर एक के बारे में आपको क्या बनाए, ज्ञान प्राप्त होगा शिक्षा से। You get my point, you get my point. चलिए, विपरीत हालातों में संतुलन बनाए रखता है। जैसे मैंने बताया कि, यूँ समझ लीजिए प्रेम, क्रोध, ईर्ष्या, हर एक स्थिति में दुख सुख, हर एक स्थिति में आपको एक अस्थायी हालात, मतलब आपको क्या करता है भाई, संतुलन बनाए रखने में मदद करेगा एजुकेशन। तो ये वो सारे पॉइंट है जिस पे आप लिख सकते हैं। You get my point, समझ में आ गई बात, लिख लेंगे, बहुत अच्छा लिख लेंगे। चलिए अब यहाँ तक हम चलेंगे यहाँ पे, अ, शिक्षा के अभिकरण के बारे में। शिक्षा के अभिकरण देखेंगे जो तीन एजेंसीज हैं, औपचारिक, फॉर्मल, अनौपचारिक, इनफॉर्मल और निरौपचारिक, नॉन फॉर्मल। यहाँ हम चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार थोड़ा सा शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है, शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं। मुझे ऐसा क्यों लगता है कि अब आपको बहुत ज़्यादा सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत कुछ आप यहीं से समझ गए हैं। अब देखिएगा, यहाँ स्क्रीन पे मत देखिएगा, ठीक है, थोड़ी देर के लिए चाहे तो आंखें बंद कर सकते हैं, शब्द को सुनिएगा और आप कितना समझ चुके हैं ये हमें बताइएगा। जैसे पहली चीज़ है कि शिक्षा का शाब्दिक अर्थ। पहली बात क्या थी, शिक्षा का शाब्दिक अर्थ। शाब्दिक अर्थ के बारे में, अच्छा शिक्षा, शिक्षा संस्कृत के शिक्ष धातु से बना है, जिसका मतलब होता है सीखना। प्रेरक के रूप में बात करें तो सीखना या सिखाना। चलो भाई, शिक्षा का मतलब हम समझ गए कि शिक्षा और सीखना और सिखाना। मेन पॉइंट क्या है, सीखना सिखाना। इसको एग्जाम में आप इसको बना के लिख लेंगे। दूसरा शाब्दिक अर्थ में, अच्छा एजुकेशन, एजुकेशन को लैटिन भाषा में हम एडुकेटम से मानते हैं कि बना है एडुकेटम ए और ड्यूको। ए का मतलब अंदर से, ड्यूको का मतलब बाहर निकला, अर्थात एजुकेशन का मतलब हो गया क्या भाई, बालक के आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना। समझ में आ गई इतनी बात? बहुत सही, इतनी बात समझ में आ गई तो बाकी सब तो आप तो बीएड के बच्चे मास्टर है, ऐसा ऐसा लिखेंगे एग्जामिनर कहेगा वाह यही तो वो बच्चा है जो टॉप करेगा। दूसरा हमने माना कि एडुकेयर से भी बना है एजुकेशन, जिसका भी मतलब यही होता है कि बाहर निकालना या अंदर से प्रकृति की ओर बढ़ाना या आगे निकालना। तो इसका भी यही मतलब हुआ कि एजुकेशन का मतलब हुआ कि बच्चों की शक्तियों को बाहर निकालना। समझ में आ गई बात? बहुत अच्छी बात। अब आइए अगर हम संकुचित अर्थ के बारे में बात करें तो हम जब मानते हैं कि शिक्षा भाई लिमिटेड स्थान पे, लिमिटेड लोगों के द्वारा, लिमिटेड समय पे प्राप्त की जाती है, तो हम इसको संकुचित मान लेते हैं। वहीं व्यापक में मानते हैं कि भाई तो हर जगह भाई पढ़ सकता है, हर जगह सीख सकता है, भाई घर में, खेल कूद में, हर जगह निश्चित और सदैव चलने वाली प्रक्रिया, जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया। मैं तो मानता हूँ जन्म से पहले की भी प्रक्रिया है शिक्षा, ठीक है। तो आप समझ में आ गए ना, व्यापक का मतलब सदैव, संकुचित का मतलब जब हम लिमिट कर देते हैं कि भाई स्कूल में ही पढ़ सकते हो, स्कूल में ही सीख सकते हो। समझ में आ गई? बहुत अच्छी। परिभाषाओं में आपने, मुझे लगता है कि प्लूटो को समझ में आया होगा कि अच्छी आदतों द्वारा अच्छी नैतिकता का विकास करना, ठीक है। इसी प्रकार से अरस्तु ने क्या कहा था कि मान, अ, विस, सभी शक्तियों का विकास, विस, विका, विकास, विशेष प्रकार के मानसिक शक्तियों का विकास, जिससे वो क्या करे, सित, अ, शिव, अ, सत्य, शिव और सुंदर का आनंद उठा सके। समझ में, मतलब ये तो थोड़ा सा बहुत आपको देखना पड़ेगा। तो परिभाषाओं में कोई दिक्कत नहीं, अ, परिभाषाओं में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए, जीवन में शिक्षा के महत्व को पॉइंट तो आपने देखा ही, बस यहाँ पे लिख देंगे। अगर आपसे ये पूछता है कि शिक्षा का उद्देश्य, एक सेकेंड, हम यहाँ पे थे अभिकरण, राइट। अगर आपसे ये पूछता है शिक्षा का उद्देश्य, तो अब यहाँ पे आपके पास दिमाग में इतना ज़्यादा कंटेंट है। शिक्षा का उद्देश्य का मतलब बालक के आध्यात्मिक विकास, मानसिक विकास, शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, ठीक। इसके अलावा शिक्षा का उद्देश्य ये भी हो सकता है भाई, ये जितने आपने पढ़े ना पॉइंट, ये जितने आपने पढ़े मानव के लिए कितना महत्व है, तो ये सारा शिक्षा का उद्देश्य में आ जाएगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई? समझ में आ गई, लिख लेंगे, बहुत से, वेरी गुड। अब यहाँ तक समझ में आ गई दोस्तों, एक थोड़ा सा काम कर दीजिएगा, कमेंट कुछ कर दीजिए, कुछ कमेंट कर दीजिए, बस कुछ भी कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, नहीं जुड़े हैं तो चैनल से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी वीडियो में हम देखेंगे भाई, क्या देखेंगे, शिक्षा के अभिकरण को। तो सबसे पहले समझते हैं कि अभिकरण किसे कहते हैं, राइट, अभिकरण क्यों कहा गया, एजेंसी क्यों कहा गया, फिर हम देखेंगे कि वो तीन अभिकरण क्या है, क्यों है, कैसे। ठीक है, चलिए।
अभिकरण का मतलब क्या होता है भाई? अभिकरण को जब आप अंग्रेजी में पढ़ेंगे ना तो ज़्यादा समझ में आएगा। एजेंसी कहते हैं। एजेंसी का मतलब क्या होता है? बाइक की एजेंसी में बाइक मिलती है, ट्रैक्टर की एजेंसी में ट्रैक्टर मिलता है। तो भाई एजेंसी का मतलब कि कोई स्रोत या कोई केंद्र जहाँ से कुछ मिलता है। तो शैक्षिक अभिकरण, एजेंसी ऑफ एजुकेशन का मतलब, एजेंसी ऑफ एजुकेशन का मतलब दोस्तों वे तत्व कारक कारण स्थान या संस्थाएँ जो बालक पर शैक्षिक प्रभाव डालते हैं। वे मतलब संस्थाएँ, स्थान, तत्व या कारक जो बालक पर शैक्षिक प्रभाव डालते हैं, जहाँ से बच्चों को शिक्षा मिलती है, ठीक है। शिक्षा के अभिकरण, अ, कहलाते हैं। यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से तीन प्रकार होते हैं भैया?
औपचारिक जिसको हम कहते हैं फॉर्मल, अनौपचारिक जिसको कहते हैं इनफॉर्मल, निरौपचारिक मतलब नॉन फॉर्मल। अब इसको आप सबसे अच्छे से कब समझेंगे, जब आप शिक्षा के संकुचित अर्थ को जानते हैं, इसीलिए उसको मैंने पहले बताया। देखिए, शिक्षा के संकुचित अर्थ ही वास्तव में शिक्षा का औपचारिक साधन होता है। जैसे जब हम ये मानते हैं कि शिक्षा के औपचारिक साधन का मतलब देखिए क्या होता है, जहाँ पे औपचारिक अभिकरण उन संस्थाओं संगठनों को कहा जाता है जो नियमानुसार संगठित होते हैं। नियमानुसार का मतलब class one, class two, class three, नियम है भाई, नियम है। आप डायरेक्ट क्लास टेंथ में नहीं जा सकते, ठीक है। वहाँ पे भी अब जैसे कोई बच्चा दस साल का है और वो पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, उसे एडमिशन नहीं मिलेगा। वहाँ पे नियम है भाई कि इस एज के, तो जहाँ पे संस्थाएँ नियमानुसार चलती हों, औपचारिक अभिकरण में शिक्षा की प्रक्रिया नियोजित ढंग से, नियोजित ढंग से चलती हो, इतने बजे आना है, इतने बजे जाना है, एक निश्चित पाठ्यक्रम होता है, निश्चित विद्यार्थी तथा निश्चित योग्यता के शिक्षक होते हैं, कार्यविधि भी निश्चित होता है। मतलब कहने का दोस्तों, औपचारिक साधन का मतलब जहाँ पे निश्चित नियमानुसार पढ़ाई जाती हो, निश्चित पढ़ाने वाले व्यक्ति भी निश्चित योग्यता रखते हो, पढ़ाने की अवधि समय भी निश्चित हो, ये सारी चीज़ें, पाठ्यक्रम निश्चित, तो वो जो साधन होगा वो औपचारिक साधन होगा। औपचारिक साधन में क्या-क्या हो सकता है? आपका स्कूल हो सकता है, आपका विद्यालय हो सकता है। कुछ और पॉइंट्स को देख लेते हैं। निश्चित उद्देश्य के अनुसार व्यक्ति तथा समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति की दिशा में संचालित की जाती हो, शिक्षण की विधि भी सुनिश्चित होती हो, स्थान समय सब कुछ निश्चित होता है, कुछ आवश्यक नियम होते हैं जिनको शिक्षक के दोनों पालन करते हैं। तो ये औपचारिक होता है, मतलब फॉर्मल होता है, जैसे विद्यालय, स्कूल, पुस्तकालय, वाचनालय, संग्रहालय। तो ये हो गए भाई औपचारिक। अनौपचारिक का मतलब खलास, बिल्कुल स्वतंत्र रूप से। अनौपचारिक मतलब कुछ भी निश्चित ना हो। कुछ भी निश्चित का मतलब ये होता है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को पढ़ाने के लिए बीएड का ही बच्चा चाहिए, डीएलएड का नहीं। बच्चा अपने परिवार से सीखेगा, माँ बाप, मम्मी भले स्कूल नहीं गई हों, लेकिन मम्मी भी सबसे बेहतर शिक्षक हो, शिक्षिका हो सकती हैं। हो सकती है कि नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है। तो वो अनिश्चित है भाई, वो वहाँ पे निश्चित नहीं है कि मम्मी इतने लेवल की पढ़ी होंगी तब नहीं। वो ये क्या है, ये अनौपचारिक एजेंसी अभिकरण हो जाते हैं। जैसे देख लीजिए, पुराने ज़माने में दोस्तों आदिम युग में विद्यालय नहीं होते थे, तब विद्यालय की कोई आवश्यकता भी नहीं थी। बालक अपने माता-पिता के साथ रहकर जीवन यापन करना सीखता था। जीवन की सभी बातें वह प्रत्यक्ष देखता तथा वातावरण के प्रत्यक्ष संपर्क के साथ सीखता था। औपचारिक शिक्षा के विपरीत अनौपचारिक शिक्षा में किसी निश्चित स्थान तथा समय नहीं दी जाती है, न निश्चित शिक्षक होते हैं, न ही निश्चित शिक्षार्थी होते हैं। ठीक है, चलिए, सभी स्थानों पर और सभी समय पर हम इस प्रकार के शिक्षा संस्थानों में शिक्षा प्राप्त करते रहते हैं। इन अभिकरणों में शिक्षा प्रदान करने के निश्चित विधि या नियम आदि नहीं होते। किसी भी समय किसी भी विधि से हम अभिकरणों से सीख सकते हैं, एजेंसी से सीख सकते हैं। इसके एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, जैसे आपका घर एवं परिवार, समाज, खेल, समुदाय, समाज, राज्य, व्यवसायिक साधन, प्रेस, आकाशवाणी, दूरदर्शन, मूवीज़, मैगजीन्स, न्यूज़ रिपोर्टर, तो ये सारी चीज़ें क्या है भाई, यहाँ पे आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई पढ़ाने वाला होगा, नहीं। आप भाई अगर टेंथ क्लास का बच्चा है, अगर वो बड़ी मैगजीन पढ़ के समझ रहा है, समझने दीजिए, उसको कोई ज़रूरी नहीं कि उसके लिए आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा। तो ये क्या है भाई, औपचारिक साध, अनौपचारिक साधन होगा, ये अनौपचारिक अभिकरण। प्रॉब्लम यहाँ पे आती है भाई, निरौपचारिक का मतलब क्या होता है? निरौपचारिक इन दोनों के योग को माना जाता है। कैसे, अब इसको देखिए। प्रौढ़ शिक्षा, जन शिक्षा एवं सतत शिक्षा की व्यवस्था निरौपचारिक शिक्षा के द्वारा ही दी जाती है। यह यह साधन है जो युवकों एवं प्रौढ़ के लिए भी वरदान सिद्ध हुए, जो शिक्षा के वास्तविक रूप से निर्धारित की गई आयु में अपनी शिक्षा को देखिए। अब यहाँ पे बस समझ आइए क्या है वास्तव में। मैं आपको ये कह दूँ कि भाई आपका सिलेबस तो फिक्स है, मतलब आपका करिकुलम फिक्स है कि आपको ये सारी चीज़ें पढ़ना है, लेकिन आपका समय फिक्स नहीं है। समय फिक्स का मतलब सिखाने वाला फिक्स नहीं है कि आप आठ से बारह पढ़ेंगे या स्कूल में जाके पढ़ेंगे, नहीं। डिस्टेंस लर्निंग जो है या प्रौढ़ शिक्षा जो है, जो बूढ़े लोगों को दी जाती है, डिस्टेंस मतलब ओपन एजुकेशन, वो निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। यहाँ पे जैसे आप अभी एम एस सी कर रहे हैं, बी एस सी कर रहे हैं, कहाँ से? ओपन से। आपका सिलेबस करिकुलम तो फिक्स है, टाइमिंग फिक्स है कि छः महीने में आपका पेपर होगा, लेकिन आपको ये नहीं फिक्स है कि आपको स्कूल आके ही पढ़ना है, एक क्लासरूम में बैठ के पढ़ना है, एक पर्टिकुलर टीचर, नहीं, ऐसी बात है। आप कहीं से भी पढ़िए, लेकिन उस लिमिटेड समय में, लिमिटेड पाठ्यक्रम में पढ़ के आप एग्जाम दीजिए। तो ये निरौपचारिक ही हुई। अब इसमें क्या होता है भाई, इसमें साक्षर होना आवश्यक होता है। यहाँ पे देख लीजिए, इसमें क्या होता है, हम्म, इसमें ये होता है कि आपकी जो समय अवधि है और पाठ्यक्रम है वो निश्चित रहेगा, लेकिन पढ़ने का स्थान, पढ़ने का समय और पढ़-, पढ़ाने वाले या पढ़ने के नियम पढ़ाने, ये अनिश्चित होंगे। तो इस प्रकार से आप इसको लिखिएगा, समझ में आएगा बात। इसके उदाहरण देखिए, यहाँ से समझ आ जाएगी। दूरस्थ शिक्षा, open universities, education radio, education television, ऐसे कुछ कार्यक्रम हैं। जैसे एजुकेशन, इसका मतलब जैसे समय समय पर कुछ सर्टिफाइड कोर्सेज होते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको जाके पढ़ना होता है, तो वहाँ पे आपको उसके बारे में बताया। जब रिसेंटली यूथ डे पे, नवयुवक दिवस पे, सॉरी, नवयुवक दिवस पे, ये स्वामी विवेकानंद के जन्म के अवसर पे एक यूथ क्लब बनाया गया। उसमें बच्चों को टॉपिक बताया गया कि आपको ये लेना है, आके स्पीच देना है, कहीं सीखिए। तो इस तरीके की चीज़ें निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। बात समझ में आ गई। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं, शिक्षा का कुछ अन्य विषयों के साथ संबंध। मैं आशा करता हूं कि शिक्षा के अभिकरण के बारे में आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। कभी-कभी शिक्षा के अभिकरण का अंतर भी पूछ लेता है, तो आप यहीं से आप इसको आसानी से लिख सकते हैं। अब आइए देखते हैं शिक्षा के अन्य विषयों के साथ संबंध। चलिए ठीक है, बहुत अच्छा। तो दोस्तों सवाल आपसे ऐसे पूछ लेगा कि शिक्षा के अन्य विषयों के साथ संबंध, या कभी-कभी ऐसे पूछ देगा कि शिक्षा का दर्शन के साथ क्या संबंध है। हालांकि जब हम दूसरा वीडियो देखेंगे जिसमें हम दर्शन को पढ़ेंगे तो उसमें हम अलग से देखेंगे कि शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के दो पहलू में व्याख्या करिए, लेकिन यहाँ पे शिक्षा का अन्य विषयों के साथ संबंध हम देख लेते हैं। चलिए तो भाई सबसे पहले देखते हैं कि दर्शन क्या है। दर्शन का मतलब दोस्तों फिलॉसफी का मतलब होता है कि दृष्टिकोण, आप किसी एक नज़रिया, एक सोच।
तो प्रत्येक व्यक्ति का जीवन के प्रति कुछ ना कुछ दृष्टिकोण होता है। भाई हम इस दुनिया में क्यों जी रहे हैं, हमारे जीने का मकसद क्या है, जीने का तरीका क्या है, एक हर एक व्यक्ति का अपना अपना दृष्टिकोण होता है। वह उन जीवन, वह जीवन दर्शन कहलाते हैं जिसके अनुसार वह जीवन के उद्देश्य निर्धारित करता है। इस उद्देश्य की प्राप्ति शिक्षा के द्वारा ही होती है। कहने का क्या मतलब है भाई, आप देखेंगे जो इंसान जितना शिक्षित होता है ना उसके, उसके उद्देश्य वैसे होते हैं। जैसे कुछ का उद्देश्य बस यही है कि हमें ये कब्जा कर लेना है या फिर हमें ये चाहिए, लेकिन कुछ का उद्देश्य क्या है भाई, हमें समाज को बेहतर बनाना है, हम अपने देश को बेहतर बनाएंगे। तो ये कब मुमकिन है, आपकी जिस प्रकार से शिक्षा होगी उसी प्रकार से आपके जीवन का उद्देश्य निर्धारित होगा। अतः जीवन दर्शन के आधार पर शिक्षा का स्वरूप, उनके उद्देश्य अतः उसका पाठ्यक्रम आदि निर्मित किए जाते हैं। ठीक है, जिस हिसाब से आपका जीवन दर्शन होगा उसे ही आपके शिक्षा के उद्देश्य यहाँ पे निर्धारित किए जाएंगे। इन सभी बातों का अध्ययन शिक्षा दर्शन के अंतर्गत किया जाता है। अतः शिक्षा और दर्शन, अ, क्षेत्र का एक अंग है। जो शिक्षा है भाई वो दर्शन क्षेत्र का एक अंग है। इसको हम दूसरे में देखेंगे जब शिक्षा और दर्शन के, अ, एक ही सिक्के के दो पहलू देखें। यहाँ पे बस ये कहने का मतलब ये दोस्तों कि शिक्षा और दर्शन वास्तव में एक सिक्के के दो पहलू हैं। शिक्षा हमें बताता है कि आपके जीवन में शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए, जीवन जीने का क्या उद्देश्य होना चाहिए, जीवन जीने का तरीका, ये सारी चीज़ें क्या निर्धारण कैसे होता है, शिक्षा के द्वारा होता है। वहीं आपसे एक और, अ, देख लीजिए, शिक्षा और मनोविज्ञान में क्या संबंध है। मनोविज्ञान को कहते हैं साइकोलॉजी। साइकोलॉजी का मतलब मनोविज्ञान मतलब मन का विज्ञान, किसी बच्चे के मन को पढ़ना। अब शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध इतना घनिष्ठ है कि आज मनोविज्ञान ने शिक्षा की पूरी संरचना ही बदल दी है। पहले के ज़माने में child school teacher centred curriculum होता था। आज क्या है भाई, चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम। क्यों? क्योंकि पहले आप ये देखिए कि बच्चे की रुचि क्या है, बच्चे की क्षमता क्या है, बच्चा पढ़ता क्या है, बच्चा पढ़ता कैसे है, बाल विकास पढ़ना, मनोविज्ञान, ये सारी चीज़ें क्यों जरूरी है, क्या क्यों आप बच्चे को जाने। तो भाई शिक्षा समाज के अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत शिक्षा मनोविज्ञान का स्थान दिया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान द्वारा हम बालक की प्रकृति, रुचि, अभिवृत्ति, प्रवृत्ति, योग्यता, स्मृति, चिंतन, कल्पना, सभी शक्तियों का, बुद्धि का विकास, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, उसके अनुरूप अपने पाठ्यक्रम को बनाते हैं। ये सब देखने के बाद, क्योंकि हम ये सभी तत्व बालक की शिक्षा के आधार पर समझते हैं और इन्हीं तत्वों एवं शक्तियों के आधार पर बालक का सर्वांगीण विकास हो पाएगा। जब तक हम बच्चे के मन को नहीं जानेंगे, बच्चे की रुचि नहीं जानेंगे, बच्चे की क्षमता नहीं जानेंगे, बच्चे का इंटरेस्ट नहीं जानेंगे, हम बच्चे का विकास नहीं कर सकते। इसलिए मनोविज्ञान और शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए, एक दूसरे के अंग हैं और इन दोनों में घनिष्ठ संबंध है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है, इस तरीके से आपको लिखना है। चलिए तीसरा पॉइंट, शिक्षा एवं समाज। आपकी शिक्षा से समाज पे क्या प्रभाव पड़ता है, समाज से आपकी शिक्षा पे क्या प्रभाव पड़ता है, ये दोनों जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए दोस्तों शिक्षा में हमेशा हमें सामाजिक तत्वों को, सामाजिक संरचनाओं को, सामाजिक रीतियों को शामिल करना है और शिक्षा के द्वारा उन समाज में फैली कुरीतियों को हटाना है, भेदभाव को हटाना है, बुराइयों को हटाना है। ठीक है, तो इन दोनों में बड़ा घनिष्ठ संबंध है, एक दूसरे से बिल्कुल प्रभावित होते हैं। शिक्षा से समाज प्रभावित होता है, समाज से शिक्षा प्रभावित होता है। ठीक है, इन दोनों में भी घनिष्ठ संबंध है, इस तरीके से आपको लिखना है।
Last but not not the least, शिक्षा और इतिहास में क्या संबंध है। देखिए हमारा जो आज वर्तमान है वो हमारे इतिहास की वजह से है। हमारा अतीत जैसा था उसने हमारे वर्तमान को ऐसा बनाया, हमारा आज वर्तमान जैसा रहेगा वो हमारे भविष्य को बनाएगा। तो शिक्षा और इतिहास में यही ज़रूरी है भाई कि हम अपने अतीत को जानें, हम आज के स्वरूप को अतीत से जानें, तभी तो आप बच्चों को पढ़ाएंगे कि बच्चे का हम किस किस कठिनाइयों से उभर के आज यहाँ पे आए हैं। चलिए इसको देख लेते हैं। चूँकि वर्तमान की उत्पत्ति अतीत पर आधारित होती है, इसलिए प्रत्येक शिक्षा शास्त्री के लिए ये आदिकाल से लेकर अब तक शिक्षा के विकास या इतिहास का जानना आवश्यक है। जब तक हम शिक्षा के विकास में आज तक हुए परिवर्तन का अध्ययन नहीं कर लें, तब तक देश एवं काल के अनुकूल हम शिक्षा की संरचना नहीं कर सकते। अतः शिक्षा में के इतिहास का अध्ययन बहुत आवश्यक है। शिक्षा में इतिहास का आवश्यक अध्ययन क्या है भाई, बहुत आवश्यक है। कहने का मतलब इन सारे पॉइंट्स को आपको बना के लिखना है, थोड़ा बहुत अपने दिमाग में रखिएगा और बना कर लिखने की कोशिश करिएगा। अब आइए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे देखेंगे, फिर इस वीडियो को समाप्त करेंगे, मतलब एक बार रिवीजन करके कंक्लूजन करके फिर इसको समाप्त कर देंगे। हमारा अगला पॉइंट क्या है भाई, शिक्षा के साधन के रूप में घर अथवा परिवार का महत्व। अब बताइए, मतलब वही मैंने कि आपका घर और परिवार बच्चे को कैसे शिक्षित करता है, कितना महत्वपूर्ण है, क्या योगदान देता है, कितना लाभकारी है, कितना क्या भाई सहायक है। अब आइए, बालक की शिक्षा की प्रक्रिया घर से ही प्रारंभ होती है। शिक्षा अपने आप में एक अत्यधिक व्यापक एवं बहुपक्षीय है। बहुपक्षीय में बहुत सारे इसके पक्ष होते हैं। शिक्षा की प्रक्रिया में प्रत्येक पक्ष में घर परिवार सर्वाधिक योगदान है। सबसे ज़्यादा योगदान किसका भाई, घर और परिवार का है। सर्वप्रथम हम कह सकते हैं कि बालक को भाषा का ज्ञान परिवार द्वारा ही प्रदान किया दिया जाता है। भाषा का ज्ञान औपचारिक शिक्षा अर्जित करने के लिए अनिवार्य शर्त है। इसके अलावा भी आप बहुत कुछ लिखेंगे, इस पॉइंट्स लिखेंगे कि एक परिवार बालक की शिक्षा में क्या-क्या देता है, क्या-क्या देता है, उसके बौद्धिक विकास, उसके चरित्र का निर्माण, उसके व्यक्तित्व का विकास, उसके शारीरिक विकास, धार्मिक शिक्षा। भाई जिस परिवार में बच्चा जन्म लेता है उसी धर्म को वो आगे शिक्षा प्राप्त करता है। जीवन में वास्तविकता से अवगत कराना परिवार का ही कार्य है। सामाजिक भावना का विकास करना, व्यवहारिक एवं व्यवसायिक शिक्षा। आप देखेंगे जिसके घर में बिजनेस रहता है वो बच्चा बिजनेस की तरफ ही सोचता है, जिसके घर में गवर्नमेंट जॉब वाले होते हैं वो गवर्नमेंट जॉब की तरफ ही सोचते हैं। तो ये सारा वो जो रोल है वो परिवार देता है बच्चों को। अब इसको वन बाई वन एक्सप्लेन करना है। एक्सप्लेन मतलब आप अपने शब्दों में एक्सप्लेन करिएगा, मैं आपको पीडीएफ तो डेफिनेटली दूंगा। जैसे परिवार बालक का बौद्धिक विकास कैसे करता है। बालकों का बौद्धिक विकास घर पर होता है। जिन बालकों के घर पर अच्छी पुस्तकें पत्रिकाएं आती हैं उनकी बुद्धि का विकास अच्छा होता है। घर पर बालक के निरीक्षण शक्ति, परीक्षण शक्ति, कल्पना शक्ति, विचार आदि शक्ति परीक्षण होता है। इन शक्तियों का उत्तम विकास समुच्चय रूप से बालक के बौद्धिक विकास में सहायक होता है। तो आपने देखा कैसे परिवार में आपके कैसे कार्य होते हैं, कौन-कौन सी पत्रिकाएं आती हैं, किस तरीके का माहौल है, वो आपके बालक के बौद्धिक विकास पर डिपेंड करता है। चरित्र का निर्माण मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको देखना जरूरी है। बालक के चरित्र का निर्माण घर पर ही होता है। घर पर ही वह नैतिक, धार्मिक, सामाजिक नियमों तथा आदर्शों को ग्रहण करता है जो चरित्र बनाने में सहायक होते हैं। घर बालकों को ईमानदारी, सत्यता, देश प्रेम, क्षमा, सद्भावना आदि गुणों को विकसित करता है। घर ही बालक को स्वार्थी, दयाहीन एवं हृदयहीन बनाता है। समझ में आ गई बात? घर ही इंसान बनाता है, घर ही शैतान बनाता है, घर ही इंसान बनाता है। अतः इसमें स्पष्ट है कि जब बालक विद्यालय में जाता है, इससे पूर्व ही बालक का चरित्र बन चुका होता है। घर पर ही चरित्र बनाने का प्रमुख प्रभाव होता है। तो ये वो सारे पॉइंट है जिसको आपको लिखना है दोस्तों। मैं बहुत एक्सप्लेन नहीं करूँगा, पीडीएफ जरूर दे दूंगा आपको, इसको देखते हुए चलना है, ठीक है। ये सारे पॉइंट है जिसको एक्सप्लेन किया गया है, देख लेंगे, बहुत सही। हम लास्ट, अ, तीन जो पॉइंट था, अ, शिक्षा की प्रकृति में जो मु-, मुख्यतः पूछे जाते हैं उसको देखेंगे, फिर इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जिसमें हमारा पहला पॉइंट है दोस्तों कि शिक्षा विज्ञान भी है, कला भी है। इस कथन की, अ, पुष्टि अपने तर्कों द्वारा कीजिए। आप बताइए कि शिक्षा कैसे कला है और शिक्षा कैसे विज्ञान है, इसको हम जान लेते हैं। उसके बाद जो दो मुख्य पॉइंट है, अ, जैसे कि शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है और शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, इसको हम जान लेते हैं। तो आइए सबसे पहले हम चलते हैं कि शिक्षा क्या है भाई, एक कला भी है और एक विज्ञान भी है, इसको ज़रा समझते हैं। दोस्तों शिक्षा विज्ञान है या कला है, यह प्रश्न अत्यंत ही विवादास्पद रहा है। कुछ विद्वान मानते हैं कि शिक्षा विज्ञान है, या कुछ मानते हैं कि यह भाई क्या है, शिक्षा एक कला है। लेकिन वास्तविकता यह है कि शिक्षा जो है पूर्ण रूप से ना विज्ञान है ना पूर्ण रूप से कला है। शिक्षा विज्ञान और कला दोनों है। कैसे है, आइए इसको ज़रा समझते हैं। सवाल जब आपसे पूछेगा तो आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है। आपको पहला देना है कि शिक्षा का वैज्ञानिक पक्ष क्या है भाई, वो क्या क्या तर्क और पक्ष हैं जो कहते हैं कि शिक्षा विज्ञान है। पहले आप ये समझिए कि विज्ञान किसे कहते हैं। दोस्तों किसी भी सुनिश्चित, सुसंगठित, सुव्यवस्थित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। और विज्ञान एक ऐसा है जिसके आधार पे कुछ हम सिद्धांत देते हैं, ठीक है, जिसके आधार पे हम कुछ नियम बनाते हैं, वो विज्ञान कहलाते हैं। और जो विज्ञान है वो सार्वभौमिक है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर इंडिया में एच टू ओ का मतलब पानी होता है तो वो अमेरिका में भी एच टू ओ का मतलब पानी ही होगा, ठीक है। अगर हम इंडिया में मानते हैं दोस्तों कि किसी भी एटम, एटम के अंदर, अ, अ, के प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं तो वो दुनिया के किसी भी कोने में, तो ये क्या है, सार्वभौमिक सिद्धांत है, करेक्ट, समझ में आ गई बात। तो अब देखिए किसी भी क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान की संज्ञा देते हैं। विद्वान क्या मानते हैं भाई कि मानव विज्ञान की वह शाखा है जो कार्यकरण श्रृंखला से आबद्ध होकर तथ्यों का निरूपण तार्किक ढंग से करती है। मतलब कोई भी कार्य हो तो उसको तार्किक रूप से, लॉजिक रूप से हम विज्ञान में करते हैं, विज्ञान कहलाती है। और इससे स्पष्ट है कि विज्ञान के अंतर्गत किसी निश्चित विषय के संबंध में निष्पक्ष सामग्री को प्राप्त कर उसे क्रमबद्ध रूप से संग्रहित किया जाता है, तत्पश्चात उसके आधार पर सिद्धांतों का प्रतिपादन किया जाता है। मतलब साइंस में हम क्या करते हैं, कुछ थीरीज निकालते हैं, कुछ पॉइंट निकालते हैं, कुछ फॉर्मूला निकालते हैं, उसके आधार पर कुछ सिद्धांत या कोई, अ, प्रिंसिपल थीरीज हम निर्माण करते हैं। यहाँ तक बात हो गई साइंस की। अब शिक्षा कैसे साइंस है भाई, ये देख लीजिए।
शिक्षा भी हम कुछ सीमा तक किसी विषय वस्तु के संबंध में सामग्री एकत्रित एकत्रित कर उसे क्रमबद्ध रूप से संग्रहित करते हैं और उसके आधार पर सामान्य नियमों का प्रतिपादन करते हैं। एजुकेशन में भी भाई हम क्या करते हैं, कुछ डेटा कलेक्ट करते हैं, कुछ नियम संग्रहित करते हैं और लास्ट में हम कुछ उसको नियम बनाते हैं। इस आधार पर शिक्षा को हम विज्ञान कहा जाना चाहिए, परंतु शिक्षा वैसा पूर्ण विज्ञान नहीं है जैसा भौतिक शास्त्र और रसायन शास्त्र है। शिक्षा के नियम एवं सिद्धांत भौतिक शास्त्र और रसायन शास्त्र के नियम के बातें कुछ निश्चित एवं सार्वभौमिक नहीं होते। जैसे मैंने बताया कि इंडिया में अगर एच टू ओ का मतलब पानी है तो अमेरिका में भी एच टू ओ का मतलब पानी होगा। लेकिन दोस्तों इंडिया में जो शिक्षा के उद्देश्य होंगे वो अमेरिका में शिक्षा के उद्देश्य नहीं हो सकते। यहाँ पे अलग हो सकता है, वहाँ पे अलग हो सकता है। इंडिया में जो सिखाने या सीखने का तरीका हो सकता है वहाँ वो अलग हो सकता है। बात समझ में आ गई बात। इन नियमों के साधारणतः सामान्य परिस्थिति में लागू किया जाता है, किसी विशेष परिस्थिति में वो नियम लागू नहीं होते। इस प्रकार शिक्षा नियमों में निश्चितता का अभाव होता है, इस कारण यह पूर्ण रूप से विज्ञान नहीं। देखिए विज्ञान तो है कि इससे कुछ नियम बनते हैं, इसको कुछ हम रख सकते हैं एकत्रित, लेकिन सर्व जगह पे वो कंप्लीटली लागू होगा इसकी गारंटी नहीं है, इसीलिए ये पूर्ण रूप से विज्ञान नहीं होगा। बात समझ में आ गई? पहले समझिए विज्ञान क्या है भाई। विज्ञान का मतलब जो हमें कुछ लॉजिक या कुछ नियम देता है, ठीक है, जो कि हर जगह लागू होता है। शिक्षा भी हमें कुछ नियम देता है, कुछ सिद्धांत देता है, लेकिन जरूरी नहीं कि वो सिद्धांत हर जगह लागू। इसलिए विज्ञान तो है, पूर्ण रूप से विज्ञान नहीं है। इस तरीके से आपको इसको लिखना है। सेम वही बात आती है कि शिक्षा एक कला है, इसके बारे में आपका तर्क क्या है। तो शिक्षा एक कला है, इसके बारे में तर्क देखिए। पहले ये समझिए कला क्या होता है। कला निर्माण या उत्पादन की एक प्रक्रिया है जिसमें मनुष्य कौशल नहीं, मनुष्य का स्किल्स निहित रहता है। कला का उद्देश्य कुछ जानना अर्थात न होकर सृजन करना है। कला का मतलब ये नहीं होता कि हमें कुछ जान, कला का मतलब ये होता है भाई क्रिएटिविटी, तुम्हें दिखाना है, तुम्हें दर्शाना है, तुम्हें अपने कला से वो चीज़ें बतानी है जो इंसान सोच नहीं सकता। जैसे जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ जा पहुँचे कवि। पोएट्री क्या है, एक आर्ट है, एक कला है। रवि मतलब सूरज, जहाँ सूरज भी नहीं पहुँचता वहाँ भी कला पहुँच जाती है, आपकी पोएट्री पहुँच जाती है। इस प्रकार विज्ञान एवं कला में उपयोगिता की दृष्टि से मौलिक भेद है। जैसे नृत्य, संगीत, मूर्तिकला, चित्रकला, काष्ठकला आदि निर्माण में सृजन ही दृष्टिकोण प्रमुख होता है। मतलब क्रिएटिविटी क्या होता है, प्रमुख होता है। जैसे मतलब एजुकेशन भी क्या है भाई, पढ़ाना भी एक कला है, ठीक है, पढ़ाना भी कला है। यहाँ भी आप स्वतंत्र, आपको बच्चों को कह, लेकिन पूर्ण रूप से आप स्वतंत्र नहीं हो सकते। अब इस चीज़ देखिए, कला को एक ऐसी व्यवहारिक कुशलता कहा गया है जिसका प्रधान उद्देश्य रचना, निर्माण तथा सृजन है। शिक्षक एक कुशल कलाकार है, टीचर भी क्या है भाई, एक कुशल कलाकार है। आप जब करिकुलम पढ़ेंगे ना, पाठ्यक्रम, तो उसमें आपको कनिंघम की वो परिभाषा याद आएगी जिसमें कनिंघम ने कहा था कि पाठ्यक्रम मेरे हाथ में क्या है, जैसे शिक्षक, जैसे एक पेंटर के हाथ में ब्रश होती है ना, जिससे वो बच्चों को, जिससे वो पेंटिंग बनाता है, ठीक वैसे ही पाठ्यक्रम क्या है, शिक्षक के हाथ में वो ब्रश है, वो टूल्स है, वो औजार है, जैसे बच्चों का निर्माण करता है। तो क्या भाई, टीचर भी एक आर्टिस्ट होता है, एक कलाकार होता है।
शिक्षक, दूसरे शब्दों में शिक्षक का एक दक्ष कलाकार की तरह कक्षा में शिक्षण करता है और बालकों के व्यक्तित्व का निर्माण करता है। उसके लिए विद्यालय एक कला मंदिर है, ठीक है, जिसमें अपने आदर्शों के अनुसार वो बालकों के मानस पटल पर सुंदर चित्र बनाता है। बालक के व्यवहार में वांछित परिवर्तन शिक्षक शिक्षण कला पर निर्भर करती है। जो शिक्षक अपनी शिक्षण कला में जितना अधिक परंपरागत होता है वो उतना ही अपने छात्रों का हित कर सकता है। इस दृष्टि से विचार करने पर शिक्षा को कला की संज्ञा दी जाती है। तो आपने देखा शिक्षा को हमने विज्ञान भी माना और शिक्षा को हमने कला भी माना। बात समझ में आ गई? चलिए ठीक है, तो यहाँ से आप शिक्षा को पूर्ण रूप यहाँ पे कला भी मानेंगे और शिक्षा को आप विज्ञान भी मानेंगे। तो इस तरीके से आपको व्याख्या करते हुए चलना है, समझ। अब लास्ट दो पॉइंट्स है उसको देख लेते हैं, फिर इस वीडियो को समाप्त करेंगे, ठीक है। चलिए, पहली चीज़ आती है शिक्षा त्रिमुखी प्रक्रिया है। उसके पहले हम देख लेते हैं शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया। टू, दो पोल होते हैं, टू, टू पोल कह सकते हैं ना, टू पोल, हाँ, टू, टू पोलार, हाँ, टू पोलार। एडम्स ने शिक्षा को एक द्विमुखी प्रक्रिया माना जिसे एक शिक्षक और दूसरा छात्र होता है। एडम्स ने कहा कि जो शिक्षा है ना भाई वो डाइपोलर, डाइपोलर कहते हैं ना, हाँ डाइपोलर, दो, हाँ डाइपोलर कहते हैं। एक तरफ शिक्षक, एक तरफ शिक्षार्थी। इसके अनुसार एक पढ़ता है दूसरा पढ़ाता है, एक बोलता है दूसरा सुनता है, एक पथ प्रदर्शक होता है और उसका दूसरा अनुसरण करता है। शिक्षक छात्र एक दूसरे के प्रति प्रतिक्रिया करते हैं, तो उन्हें इस तरीके से माना। लेकिन जॉन डीवी थे, जॉन डीवी का मानना था कि शिक्षा द्विमुखी नहीं, डाइपोलर नहीं, ट्राइपोलर कह सकते हैं, त्रिविमीय कह लीजिए या फिर त्रिमुखी प्रक्रिया। कैसे? कुछ विद्वानों ने शिक्षा की प्रक्रिया में निहित प्रक्रियाओं का उल्लेख करते हुए इसको एक एक त्रिमुखी प्रक्रिया कहा। इस मान्यता के अनुसार शिक्षा तीन अंग होते हैं, पहला शिक्षक, पाठ्यक्रम और बालक। समझ आई? इस मान्यता के अनुसार शिक्षक तथा बालक के मध्य पाठ्यक्रम के माध्यम से संबंध स्थापित होता है। शिक्षा को एक त्रिमुखी प्रक्रिया स्थापित करने के लिए जॉन डीवी ने अपने दृष्टिकोण से व्याख्या प्रस्तुत की है। डीवी के अनुसार शिक्षा की प्रक्रिया में मनोवैज्ञानिक पक्ष के साथ ही साथ सामाजिक पक्ष का भी समान रूप से महत्व होता है। शिक्षा की प्रक्रिया सदैव समाज में रहकर चलती है, समाज से बिल्कुल अलग रहकर शिक्षा की प्रक्रिया चल पाना संभव नहीं। तो त्रिमुखी का मतलब एक बालक के मध्य पाठ्यक्रम, फिर उसके बाद शिक्षक, शिक्षक और शिक्षार्थी के मध्य एक पाठ्यक्रम होता है, त्रिमुखी मुखी। समझ में आगे बात, व्याख्या कर लेंगे, बहुत अच्छा। चलिए
दोस्तों, इस वीडियो को हम यही समाप्त करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और इस तरीके से आपको इसको लिख लेंगे। थोड़ा सा अगर आप अप्रिशिएट करना चाहें, मेरी सराहना करना चाहें कि जिन शब्दों का मैंने चुनाव किया, जिन शब्दों को मैंने ये नोट्स बनाए हैं, बिल्कुल आसान से शब्दों में, अपनी भाषा में, जो मैं खुद सोच सकता हूँ, जो मैं खुद लिख सकता हूँ, क्योंकि परीक्षा में जब आप सीरीज से पढ़ेंगे, किताबों से पढ़ेंगे तो वो याद नहीं रहता। तो मैं आशा करता हूँ कि ये आपके सहायक होगा। मैं बहुत दिल से मेहनत करके ये आपके लिए वीडियो लेके आया था। मैं डेफिनेटली मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपके लिए सहायक होगा। थोड़ी बहुत भी सहायक हो तो एक काम कर दीजिएगा, कमेंट में भी प्रतिक्रिया जरूर दे दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने से क्या होता है ना, रीच बढ़ती है वीडियोस की, दूसरे तक पहुंचेगी अगर कोई इस टॉपिक पे सर्च करता है तो।
और नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब प्लीज़ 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 कर लीजिएगा। आप अपने दोस्त को गिफ्ट कर दीजिएगा, इस शेयर लिंक पे जाइए, लिंक कॉपी कीजिए, अपने दोस्त को गिफ्ट करिए, क्योंकि मुझे पता है कि ये डेफिनेटली ये जो ऐसी वीडियो है ना जो आप कम से कम 16 नंबर आपको दे के जाएगी। आप अपने दोस्त को शेयर करिए, कहिए कि ये तुम्हारे लिए मेरी तरफ से गिफ्ट है, और उनसे कहिए कि वो दूसरों को गिफ्ट देता रहे। ज्ञान बांटने से बढ़ता है। ये क्या है भाई, ये एक प्रकृति भी है, ये ज्ञान का मानव जीवन के लिए महत्व भी है कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। दोस्तों मैं बहुत रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, विनम्र निवेदन करता हूँ, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा। नहीं जुड़े हैं चैनल से सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा। ये मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है, फॉलो करना ना करना वो आपकी इच्छा अनुसार है। मुझे मैसेज कर दीजिएगा, वहाँ से आप अपना व्हाट्सअप नंबर, जीमेल कुछ भी दे दीजिएगा, जहाँ से मैं आपको पीडीएफ भेज सकूँ। इसके अलावा एक WhatsApp group का लिंक मैंने न्यू क्रिएट किया है, कुछ बच्चे हो सकते हैं तो आप उसको ज्वाइन करिएगा। मैं यहाँ पे आपको पीडीएफ भेजता रहूँगा और मैं चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, कमेंट का पहला भी लिंक दे दूँगा। बाकी इस वीडियो को सेव कर लीजिए, चैनल से जुड़े रहिए, ऐसे ही आपके लिए सहायक वीडियो आती रहेंगी। मुझे आपके शब्दों का इंतज़ार रहेगा, कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, बहुत खुश रहिए, मेहनत करिए, उन्नति करिए, जीवन में ऊंचे शिखर पे पहुंचिए, कामयाब रहिए। मेरी यही प्रार्थना है, मेरी यही दुआ है। तो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।